Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Oppo Reno 6 5G के फ़ोन में double tap to turn on screen वाले ऑप्शन को अपने फ़ोन में ऑन कैसे करेंगे। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है और थोड़ा नीचे चले आना है और यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा कन्वेंशन टूल का ऑप्शन। सिंपली आप लोगों को कन्वेंशन टूल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। जैसे ही इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा गेस्चर एंड मोशन का ऑप्शन। सिंपली आप लोगों को गेस्चर एंड मोशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा स्क्रीन ऑफ गेचर का ऑप्शन। सिंपली आप लोगों को स्क्रीन ऑफ गेचर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा double tap to turn screen on. अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन की स्क्रीन जब भी ऑफ रहेगी, चाहे आपका फ़ोन लॉक रहे या आपका फ़ोन लॉक ना रहे, फिर भी अगर स्क्रीन ऑफ है तो अपने स्क्रीन पर आप डबल टैप करेंगे तुरंत आपकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।